चुनाव का नगाड़ा बच्चुका है पेले और दूसरे चरण में राजस्तान की जनता को अपना मत प्रगट करना है और आप सभी को राजस्तान की जनता के पास गाओं गाओं में दानी दानी में गर गर में नरेंद्र मोदी का महान भारत की रचना का संदेश लेकर जाना है उस वक्त मैं राजस्तान की इस भूर भूमी पर आया हूं उस वक्त मैं राजस्तान की इस भूमी को प्रणाम करकर यही क्षेत्र के राव जोदा, राव चंद्रसेन, मोटा राजा उदय सिंग और कई प्रतापी वीर पुरुसों को प्रणाम करता हूँ और उनका स्मरन करकर मेरी बात की सुरुवात करता हूँ भाई और बैनों, आज पूरा राजस्तान नहीं, देश भर में जहां त्याग, बलिदान और सौर्य की बात होती है मेरे राजस्तान का नाम सबसे पहले लेने का काम है यहां पर इसी भूमी में पन्ना धाई पैदा हो सकती है और इसी भूमी का पानी है, जो महाराना प्रताप को पूरा जीवन मुगलों के सामने लड़ने के लिए तैयार कर सकता है इस भूमी ने हमेशा देश को देश की सिमाओं की सुरक्सा करने वाले वीर योद्धा देने का काम किया है वो सभी वीर माताओं को प्रणाम करकर मेरी बात की में सुरुआत करना चाहता है कारकरता भाई और बेनों इस बार हमने इस लोगसबा चुनाओं में हमारे नेता नरेंद्र मोदी जीने हमारे सामने 400 पार का लक्स रखा है चार सो से ज्यादा सिटे एंडिये जितेगी और तीन सो सत्तर से ज्यादा सिटे भारतिय जनता पार्टी जितेगी और यह लक्स की पूर्ती कोई नेता नहीं कर से भारतिय जनता पार्टी ऐसी का पार्टी है जिसमें चुनाओं नेताओं के दम पर नहीं जीते जाते हैं मेरे बूत के कारे करताओं के दम पर जीते जाते हैं नरेंद्र मोदी जी ने जो देश और दुनिया में भारतिय जन्टा पार्टी का और देश का जन्डा बुलंद करने का काम किया है इससे समग्र देश की जन्टा तैयार बेटी है मोदी जी को तीसरी बार चूनकर प्रधान मंत्री बनाने के लिए मगर वो जन्ता के पास जाकर उसको मत्दान मत्ख तक ले जाने का काम आप सभी ने करना है अभी चारों सिटों के प्रमूख नेताओं के साथ मेरी मिटिंग हुई है और डिटेल कारे योदना आप लोगों के लिए बनाई है और मैं खूद कह देता हूँ कि ये कारे योदना थोड़ी कठीन है मगर कठीन है भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरताओं के लिए कठीन नहीं है भारतिय जन्ता पार्टी के कारेकरता कठीन काम ही सबसे अच्छे तरीके से करते हैं मेरा आप सबसे करबद्ध निवेदन है किस कारे योदना को मत्दाता सुची के पन्ने पन्ने तक आपको नीचे पहुँचाना है हर बूद तक आपको नीचे पहुचाना है हर सक्ति कैंद्र तक आपको नीचे पहुचाना है और मोदी जी के संदेश को लेकर जाना है मित्रो दस साल पहले यूपिये की सरकार थी और देश के भविश्य को अंधिकार करकर सोनिया मनमौन ने रख दिया था 2014 में देश और राजस्तान की जंटा ने मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाने का काम किया और 10 साल में मोदी जी ने देश के अंदर हर्श छेत्र में परिवर्टन लाने का काम किया है देश के साथ करोड गरीबों को मोदी जी ने पहली बार दिल्ली की सरकार गरीबों की सरकार होती है इसका विश्वास दिलाने का काम किया है 80 करोड से ज़्यादा गरीबों को मुप्ट राशन देने का काम किस ने किया नरेंद्रमोधी ने किया 12 करोड स्वचाले देने का काम किस ने किया नरेंद्रमोधी ने किया चार करोड से जादा लोगों को घर देने का काम किस ने किया, नरेंद्र मोधी ने किया 14 करोड लोगों को नल से जल देने का काम किस ने किया नरेंद्र मोधी ने किया और 60 करोड लोगों को 5 लाग तक का पूरा स्वास्त का खर्चा मुप्त में देने का काम किस ने किया नरेंद्र मोधी ने किया एसी करोड लोग आज मोदी जी को मन से दुआएं देते हैं वो मोदी जी की भौज बनकर सेना बनकर कॉंग्रेस पे कहर बरपाने के लिए तयार खड़ें आपका दाइत्व है मेरा दाइत्व है कि एसी करोड लोगों को घर पे जाकर इस सारी चीजे बताकर उसको मत्दान तक लागने का काम के मोदी जी ने देश को सुरक्सीत करने का का कॉंग्रेस के जमाने में कि दस साल मनमोहन सिंग की सरकार थी आए दिन बम दमाके होते थे पाकिस्तान से आलिया मालिया जमालिया आकर बम दमाके करकर भाग जाते थे कोई ठोट ठीकाना नहीं था मोदी जी आए ये पाकिस्तान के आतंकवादियों को लगा आप भी कर सकते हैं गलती कर दी उरी और पुलवामा में बंदमा के करे हमारे सेना और सी आर्पी एप के जवानों पर हमला किया उनको मालूम नहीं था ये नरेंद्र मोदी की भारतिय ज सरकार है दस ही दिन के अंदर हम दस ही दिन के अंदर सर्जिकल स्ट्राइक और एर स्ट्राइकश करकर पाकिस्तान के घर में गुस कर आतंकवादियों का सफाय करने का काम नरेंद्र मोधी जी ने कर का भाइयो और जुबैयों मोदी जी ने देश को सुरक्सीत करने का काम किया है मोदी जी ने देश को समरूद करने का काम किया है डस साल से भारत के अर्थ तंत्र को ये अर्थ सास्त्री मनमोहन सिंग ग्यारवे नंबर पर फ्रीज करकर बैठ गए थे और कहते थे हमारी सिद्धी है ग्यारवे से बारवे नंबर पर नहीं गए पर मोधी जी प्रदान मंत्री बनने के बाद 10 साल में 11 नंबर से अर्थ तंत्र को पांचवे नंबर पर लाने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया भाई और बेनो मैं आज मोधी गेरेंटी आपको बताने आया हूँ मोधी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री कर दो भारत तीसरे नंबर का अर्थ तंत्र बन जाएगा भारत को दुनिया भर में भारत को मैनुफेक्चरिंग का हब बनाने का का स्टार्ट अप का भंडार डालने का का देश बर में थे हरोज हजारों की संक्या में पेटन रजिस्टर हो रहे हैं और युवाओं को नई नई नौकरिया मिले हैं भाई और बैनो हमने इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए धेर सारे काम कि हर सब्ता दस साल में हर सब्ता एक नई उन्युवर्सिटी खोलने का काम नरेंद्र मोधी जिने किया है हर दीन 37 37 स्टाट अप रजिस्टर करने का काम नरेंद्र मोधी जिने किया है भारत में हर दीन 16,000 करोड रुपय के UPI ट्रांजेक्शन होते हैं भारत में हर दीन 14 किलोमिटर रोड बनती है बारत में हर दीन 50,000 कनेक्शन गैस के नरेंद्र मोधी जिने दिया है और एक घजेंद्र सिखावत यहां बैठे हैं हर सेकंड एक घर को नल का कनेक्शन देने का काम भी भारतिय जनता पार्टी के मोधी जिने की हमने देश को मजबूत किया है सुरक्सीत किया है समरूद किया है और इसके साथ साथ हमने धेर सारे वादे जो भारतिय जनता पार्टी की स्थापना से करें है वो सारे वादों को मोधी जिने दस साल में पूरा करने का काम की लिए है मित्रवे जवालना नेरो एक गलती करकर गए थे कस्मीर में धारा 370 डाल कर गए थे जिससे कस्मीर हमेशा भारत का हिस्सा नहीं बन पाया मोधी जिने सब लोग मानते थे कि दारा 370 हट नहीं सकते मुझे बताओ भाई और वेनो एक कस्मीर किसका है जोड से बोलो किसका है दारा 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी नरेंद्र मोधी जी ने पांच अगस 2019 को दारा 370 को समाप्त कर दिया और कस्मीर में तिरंगा लहराने का काम नरेंद्र मोधी में किया यह राम लल्ला का मंदीर अयोध्या में 500-500 साल से करोडो रामभक राह देख रहे थी कब राम जन्मभुमी में अयोध्या में भव्य राम लल्ला का मंदीर बने सत्तर साल से एक कॉंग्रेस पार्टी राम लल्ला के जन्मस्तान पर मंदीर के मुद्दे को अटका रही थी भटका रही थी लटका रही थी मोदी जी ने राम लल्ला की जन्मभुमी को इसके केश का निप्तारा भी किया भुमी पुजन भी किया और 22 जन्वरी को रामलल्ला की प्राण प्रतिष्टा करने का काम भी नहीं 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 करती थी, हमने डेड़ सो साल पुराने अंग्रे जो के कानून बदल दिये, सो साल पुरानी पार्लामेंट पडली, हमने नकसलवाद और उक्रवाद को अतंकवाद को उखाड कर फैकने का काम किया, और अब किसी की हिम्मत नहीं है, भारत में बम दमाका कर सके, ऐसा सुरक्सीद भारत बनाने का काम नरेंद्रम मोदी जी नहीं किया, और मित्रों हिसी लिए, 2014 में, 55 प्रतीसत वॉट के साथ, 25 की 25 सिटे, राजस्थान की जनता ने मोदी जी को दी थी, 2019 में, वॉट प्रतीसत, 61 प्रतीसत हुआ, और फिर 25 की 25 सिटे दी, और इस सब करने के बाद मोदी जी फिर से आये है, इस वक्त, 70 प्रतीसत वॉट के साथ, 25 की 25 सिटे जीत कर, हैट्रीक लगानी है, मुझे बताओ, ये चारों सिटे, मोदी जी की जोली में डालेंगे क्या, अरे जोर से बोला डालेंगे क्या, सत्तर प्रतीसत वॉट प्राप्त करेंगे क्या, भाई और बेनो, राजस्तान के अंदर हैट्रीक लगाने का काम, जनता तयार बेठी है, मेरे घवरव बनते कारेकरताओं को करना है, और किस से मुकाबला है, किस से मुकाबला है, ए परिवारवादी घमन्या गठ बंदन से, जिनको अपने परिवार के लावे किसी की चिंता नहीं, इतने सारे युवा बेठे, गैलो जी को आपकी चिंता है क्या, अरे जोड से बोलो है क्या, गैलो जी का एक ही लक्स है, बेटे को मुक्य मंत्री बनाना आपकी चिंता नहीं है, और गैलो जी छोड़ो सोनिया जी राहूल गांदी को प्रदान मंत्री बनाना चाते है लालू यादव बेटे को मुख्य मंत्री बनाना चाते है उद्धा उठाकरे बेटे को मुख्य मंत्री बनाना चाते है ममताब एनर जी बतीजे को मुख्यमंत्री बनाना चाती है स्तालीन बेटे को मुख्यमंत्री बनाना चाते है अरे भाई जो बेटा बेटी बहु और बतीजे की सोचे वो भारत के युवाओ की सोच सकता है क्या सोच सकता है क्या भारत के इवाओं को आगे बढ़ाने की सोच केवल और केवल नरेंद्रमोदी और भारतिय जनता पार्टी को भाई और बेनो भाई और बेनो यह जो कुणबा गटा हुआ है कल इनों ने कहा लोगतंत्र बचाओ क्यूं भई क्या होगा है लोगतंत्र को इस देश की जनता वोट डालने वाली है टाई करेगी आप काहे को लोगतंत्र बचाने की बात करे हो कह रहे हैं हमारे नेता जैल में गए भाई मुझे बताओ 12 लाग करोड के गपले गोटाले करेंगे तो जैल में जाएंगे या नहीं जाएंगे जोर से बोलो जाएंगे या नहीं जाएंगे और राउल बाबा सुन लो क्यूं भरियाद करे हो हमने 2014 में भी किया 19 में भी किया के करम चुनाव लड़े थे जो ब्रस्टाचार करेगा वो जेल की सलाकों के पीछे चला जाएगा यहाँ पर भी पेपर लीक में जिनोंने भ्रस्टाचार किया हमारे भजन लाल जी ने चुन चुन कर जेल की सलाकों के पीछे डालने काता है मुझे बताओ भाई और बेनो राजस्तान की जनता ब्रश्टाचारियों के साथ है या ब्रश्टाचार समाप्त करने वाले मोदी जी के साथ है जोर से बोलो किसके साथ है और जोर से बोलो किसके साथ है यह लोग तंत्र बचाने की बाद करते है राहूल बाबा आपकी नानी ने इमरजंसी में आपकी धादी ने इमर्जन्सी में लाखों लोगों को जेल मेड डाल दिया था, राधनितिक पाटियों पर प्रतिबन लगाया था, आपको लोकतंत्र की बात करने का कोई अधिकार नहीं, मित्रों ये तुरुष्टी करन करने वाले लोग, पांच साल के अंदर, पांच साल के अंदर राजस्ता में जगए जगए पर बहुमती समाज के धार्मिक्स्तानों पर हमला हूं कनया लाल को मार दिया गया कई सारे लोगों को मार दिया गया ये तुरुस्टी करन करने वाले लोग है हमारा मत है निया इस सब के साथ होगा तुरुष्टी करण किसी का नहीं होगा नहीं होगा और राजस्तान इसी रास्ते पर चलने वाला है मित्रों यह लोग कि सरकार बनाने के सपने देख रहे हैं मुझे एक सिन्यर पत्रकार का फोन आया कि अमिद भाई यह लोग एक और ग्यारा करकर सपना बना देख रहे हैं मैंने बुला उनको मालूम नहीं है सुन्य प्लस सुन्य बराबर सुन्य ही होता है कितने भी दिल कितने भी दल इखटा कर लो आएगा तो मोदी ही आएगा भाई और बेनो भारत्य जन्ता पार्टी की सरकार ने धेर सारे मिथक थे वो तोड़ दिये हैं हमने पेपर लिग के लिए वादा किया सब लोग हस रहे थे जब हमारे नेताओं ने इर सिपी का वादा किया कहां से लाएंगे गैलो जी पूछ रहे थे गैलो जी बजनलाल तो पहली बार मुख्यमंत्री बने हैं पांची महिने में इर सिपी को जमिन पर उतारने का काम कर दिया जमना का पानी यहुना जी का पानी राजस्तान के तिन जिलों में लाना असंभाव जैसा काम दा मोदी जी के आसिरवाद से बजनलाल ने इसको भी पूरा कर दिया और भाई और बैनो साड़े चार सो रूपये में गैस का सिलिंडर देने का काम भी बजनलाल जी ने पूरा कर दिया और SIT बनाकर सबको जैल में डालने का काम भी बजनलाल जी ने पूरा कर दिया भाई और बेनों मेरा आप सभी से एक निवेदन हैं, जब आप जनता के साथ जाएए, तब हिसाब लेकर जाएएगा, 10 साल UPA को मिले, मन महुन सिंग को 10 साल मिले या नहीं मिले, जोर से बोलो मिले या नहीं मिले, और 10 साल मोधी जी को मिले, मन्मhoorn सिंग ने दस साल में राजस्तान को क्या दिया? सिर्फ एक लाक एक सट अजार करोड रुप्या. कितना दिया? जोर से बोलो याद रखना है कितना? और मोदी जी ने दस साल में चार गुणा ज्यादा 6,24,000 करोड उप्या देने का काम मोदी जी ने किया लिए इसके अलावे 2,80,000 करोड 6,24,000 प्लस 2,80,000 आठ लाग करोड हुआ 2,00,000 करोड रोड के लिए 70,000 करोड रेलवे के लिए 7,000 करोड एरपोटों के लिए और 60,000 करोड की रिफाइनरी देने का काम हमारे नेता प्रिय प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है असो क्या लो जी अगर बेटे के जिताने में से प्री हो जाओ तो मेरी बात का जवाब देना मैंने तो आज सारवजनिक रूप से हिसाब दिया है हिसाब देकर दिन तई करना हमारे युवा मोर्चे के द्यक्स को मैं चर्चा करने के लिए भेद दूँगा दो दो हाथ करने भाई और बेनों ए आठ लाग करोड के अलावे राजस्तान के गरीबों को असी लाग किसानों को किसान सन्मान निदी 32 लाग गरीबों के घर में जल से नल नल से जल एक करोड दस लाग लोगों को पांच लाग तक का पूरा स्वास्त का खर्चा सोचा लए चार करोड 38 लाख लोगों को मुप्त अनाज 31 लाख माताओ बेनों को 31 लाख माताओ बेनों को उज्वला का कनेक्शन और अब साड़े 400 रुप्य में गैस का सिलिंडर और 19 लाख लोगों को घर देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है मित्रवरे राजस्तान वीर भुमी है सेना में यहां से हर घर से इक सेत्र से लोग जाते हैं युवा जाते हैं मोदी जी ने 40 साल से सेना के जहानों की मांग थी वन रैंक वन पैंशन देने की मोदी जी ने 2015 में ही वन रैंक वन पैंशन को समाप्त कर दिया और इतनी सारी माताय बेहने बैठी हैं मैं आपको बताने आया हूँ माताओ को बेहनों को 33% आरक्षन देने की मांग आजादी के समय से चल रही थी कभी समाप्त नहीं हुई मोदी जी ने माताओ बेहनों को 33% आरक्षन देने का काम भी समाप्त मित्रो एक और 12 लाग करोड के गपले गोटाले ब्रस्ट अचार करने वाली कॉंग्रेस पार्टी है तुरूष्टी करन करकर हमारे मान बिंदूओं का अपमान करने वाली कॉंग्रेस पार्टी है किसान विरोधी मैला विरोधी कॉंग्रेस पार्टी है और दूसरी और पारदर्शिता से सरकार चलाकर 23-23 साल हो गए मोदी जी को मुख्यमंत्री प्रदान मंत्री रहते एक आने का भी करप्सन का आरोप मोदी जी पर नहीं लगा है मित्रो दूसरी और प्रामानिकता से सरकार चलाकर देश को सुरक्सित और समरुद बनाने वाले नरेंद्र मोदी है मैं अंत्वे सभी कारिकरता भाई और बेनों को अपील करने आया हूँ चुनाओ तक 26 एप्रिल की राद तक सब काम भुलकर नरेंद्र मोदी के सिपाही बनकर मुँ में बारत मता के जय का जय कारा लेकर गाउं गाउं दानी दानी गर गर जाईए कार बेकर मोदी